Hello friends, welcome back to our YouTube channel AR PHARMA. तो आज हम बात करने वाले हैं थर्ड सेम के subject pharmaceutical organic chemistry second की फर्स्ट यूनिट। और फर्स्ट यूनिट में जो सबसे पहला टॉपिक है वो है benzene यूनिट का नेम है benzene and it's derivative. तो इसमें हमें क्या पढ़ना है, benzene और उसके डेरिवेटिव्स के बारे में कंप्लीट स्टडी कर लेनी है। तो सबसे पहले हमने organic chemistry स्टार्ट की है और अब आप इसके साथ ही बिल्कुल नोट्स बनाते चलिए, और अगर आपको नोट्स पीडीएफ फॉर्म में चाहिए तो वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। बट मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप इसी से देख के नोट्स बनाइए और आप हमारे साथ बिल्कुल बनाते चलिए नोट्स, आपके बिल्कुल बहुत अच्छे मार्क्स आने वाले हैं थर्ड सेम में। प्रीवियस ईयर रिजल्ट कैसा रहा वो भूल जाइए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं benzene and it's derivative में जो सबसे पहला टॉपिक आता है वो हम organic compound के बारे में थोड़ा स्टडी कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि benzene भी हमारा ऑर्गेनिक एक कंपाउंड है। तो organic compound क्या होता है, कभी-कभी ये हमारा दो मार्क्स में क्वेश्चन देखने को मिल जाता है, लॉन्ग में कभी नहीं आता है। ये बिल्कुल तय है, बिल्कुल ये दो मार्क्स में आपको कभी-कभी देखने को मिलता है। तो organic compound क्या होता है, तो organic compound को आप ऐसे समझिए, आपने ट्वेल्थ में पढ़ी होगी एक पीरियोडिक टेबल, पीरियोडिक टेबल जिसमें जी हाँ, अब आपको यहाँ पर दिख रही होगी ये पीरियोडिक टेबल। तो पीरियोडिक टेबल में आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे टोटल यहाँ पे 118 एलिमेंट्स यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं पीरियोडिक टेबल में। तो ये 118 में से जो आपको सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे ध्यान रखना है कार्बन, इसमें, इसमें कार्बन, तो कार्बन एक अकेला हमारा ऑर्गेनिक एलिमेंट होता है जो इस पूरी पीरियोडिक टेबल में है। तो आप इतना समझ लीजिए, कार्बन से आपको सीधे organic compound को क्या कर देना है, कोरिलेट कर देना है। तो अब आप समझिए organic compound को। तो organic compound हमारे क्या होते हैं, इसे आप इस तरह से समझिए, these are those chemical compound, ये वह केमिकल कंपाउंड होते हैं in which carbon atom is attached with other atom और एलिमेंट, जिसमें हमारा कार्बन एटम प्रेजेंट है वो कंपाउंड हमारा क्या कहलाएगा, organic compound कहलाएगा। समझ गए आप कि मतलब जिसमें भी, जैसे आप अब ऐसे समझ लीजिए सी एच फोर, अब सी एच फोर में हमारा कार्बन है, ये देखिए इस तरह से कार्बन की चार वैलेंसी होती है, मतलब फोर वैलेंसी होती है, ये तो आपको पता होगा कि ये चार, मतलब इसको चारों तरफ से बॉन्ड, चार बॉन्ड इसे चाहिए होते हैं, मतलब ये डबल बॉन्ड से भी अटैच हो सकता है और सिंगल बॉन्ड से भी, ठीक है। तो वह कंपाउंड जिसमें हमारे मतलब कार्बन, तो सी एच फोर इसका सबसे पहला एग्जाम्पल। सेकंड है हमारा मीथेन बोलते हैं इसे, फिर सेकंड है हमारा ethane C two H six, जिसमें हमारा कार्बन दो प्रेजेंट है, मतलब कितने भी मिनिमम एक कार्बन प्रेजेंट है तो वह कंपाउंड हमारा organic compound कहलाता है। और benzene में तो हमारे छह कार्बन प्रेजेंट होते हैं, तो इसीलिए benzene भी हमारा क्या होता है, एक organic compound होता है। तो organic compound हमारे क्या होते हैं, these are those chemical compound in which carbon atom is attach with other atom और एलिमेंट।
वो हमारे organic compound कहलाते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पहला टॉपिक आपके organic chemistry का हम बात कर लेते हैं, benzene. तो benzene क्या है, अभी मैंने आपको बताया है एक organic compound है। तो सब समझिए आप, benzene is a organic compound that है molecular formula of C six H six. जिसका हमारा मॉलिकुलर फार्मूला क्या होता है, सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है। दूसरी चीज अभी इसको मैं समझा दूंगा, C six H six molecular formula क्या है, ये सब समझा दूंगा आपको। सेकंड चीज है benzene contain six carbon atom, जो हमने यहाँ पे बताया six carbon atom that are attach with six hydrogen atom. तो benzene हमारा वह है जिसमें हमारे छह कार्बन एटम होते हैं जो हमारे छह हाइड्रोजन एटम से अटैच्ड होते हैं। तो इसका structure की बात कर लिए तो structure आपको कुछ ऐसा इसका देखने को मिलता है। तो structure आप सोच रहे होंगे ये क्या डिब्बे डिब्बे टाइप के बने हुए हैं, तो यहाँ पे जितने भी कॉर्नर हैं ईच कॉर्नर, तो आप इसे और करके एक और structure इसमें आप ऐड कर सकते हैं। समझना आप, carbon single bond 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 carbon, छह कार्बन आपको इस तरह से अटैच कर लेनी है। अब इसके बाद कोई मतलब अल्टरनेटिव डबल बॉन्ड लगा दीजिए। अल्टरनेटिव डबल बॉन्ड आपको समझा देता हूँ, एक को छोड़ के एक, एक को छोड़ के एक, जैसे यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे सिंगल, डबल सिंगल, मतलब सिंगल डबल। तो इससे क्या हो गया, अब आप समझ लीजिए ये, अब आप सोच रहे होंगे ये छह हाइड्रोजन किधर गए, तो छह हाइड्रोजन ईच कार्बन से ईच हाइड्रोजन अटैच कर दीजिए, मतलब एक कार्बन के साथ एक हाइड्रोजन हमारा क्या होता है, अटैच होता है। तो ये होता है हमारा benzene का structure. आप I hope इसे समझ गए होंगे। नीचे मॉलिक्यूलर फार्मूला दे रखा है, ये इसका structure आपको दे रखा है। तो ये हमने बता दिया कि इस तरह का इसका structure होता है, benzene क्या होता है। I hope आप इतना पूरा समझ गए होंगे। और इसको हम इस तरह से भी बना सकते हैं, और मतलब मेनली हम इसी तरह से बनाते हैं, बट structure जो होता है वो उसका ऐसा होता है। अब बात करते हैं हम इसके बाद जो हमारा सिलेबस आपको दिखा देते हैं। तो सिलेबस में सबसे पहले जो सबसे पहला टॉपिक है वो है हमारा analytical, synthetic and other evidences in the derivation of structure of benzene. तो इसमें क्या बता रहा है कि आप, आप इसको समझिए, मतलब कुछ evidences का मीन्स होता है प्रूफ्स, प्रूफ्स का मीन्स है हमारे सबूत। तो इसमें आपको क्या इसका analytical प्रूफ देना है, synthetic प्रूफ देना है और कुछ और एविडेंस देने हैं कि हमारा structure जो benzene का है वो बिल्कुल ऐसा ही होता है। तो सबसे पहले अब हम बात कर लेते हैं अपने analytical प्रूफ का। Analytical प्रूफ का मीन्स आप समझिए, analytical एविडेंस का मतलब आप समझिए, ये analytical का मतलब है हम लैब में टेस्टिंग के थ्रू पता करते हैं कि हमारे benzene का structure ऐसा ही है या नहीं, इसे हम प्रूफ करेंगे, कुछ एविडेंस देंगे। तो the chemical analysis of benzene showed that the molecular formula of C six H six. जब हम इसके benzene की केमिकल एनालिसिस करते हैं तो हमें इतना पता चल जाता है कि इसका जो मॉलिकुलर फार्मूला है वो सी सिक्स एच सिक्स है। तो अभी तक ये पता नहीं चला कि इसका स्ट्रक्चर गो सर्कल में होता है या स्ट्रेट लाइन में होता है, कैसा होता है, ये अभी पता नहीं चला है। अब इसके बाद second point, this indicate that benzene was a highly unsaturated compound compare it with n hexane. तो इससे हमारा यह इंडिकेट हो जाता है कि हमारा benzene क्या है, हाईली अनसेचुरेटेड कंपाउंड है। तो अब अनसेचुरेटेड कंपाउंड क्या होते हैं, सैचुरेटेड कंपाउंड क्या होते हैं, तो वो आप समझ लीजिए। तो आप ये पूरा एविडेंस एक बार में बिल्कुल यहीं पर समझ जाएंगे, आपको दोबारा पढ़ना भी नहीं पड़ेगा। तो सैचुरेटेड और अनसेचुरेटेड को समझने से पहले आप ये समझिए, जो हमारा कार्बन एटम होता है ये हमारा क्या करता है, चार इसको बॉन्ड चाहिए तभी ये स्टेबल होगा। वन टू थ्री फोर, चार बॉन्ड चाहिए तभी ये स्टेबल होगा। अब ये कार्बन एटम है, अब दो बॉन्ड अगर इसके यहाँ है, एक इधर एक इधर, तब भी ये स्टेबल है। बट अगर इसके पास सिर्फ दो या फिर तीन बॉन्ड है तो ये हमारा क्या होगा, अनस्टेबल होगा। और सैचुरेटेड और अनसेचुरेटेड को भी ऐसे ही समझिए, अगर इसके सिंगल बॉन्ड से, अगर सिंगल बॉन्ड से इसकी चारों वैलेंसी पूरी हो जा रही है तो ये होता है हमारा सैचुरेटेड कंपाउंड। सैचुरेटेड का मीन्स होता है संतृप्त, संतृप्त का मीन्स अब बस, अब कुछ और नहीं चाहिए, हम फुल हो गए हैं। अब ये चार सिंगल बॉन्ड है तो ये फुल है। अब अगर यहाँ पे तीन, मतलब तीन बॉन्ड हैं तो ये फुल नहीं है, तो इसी को हम अनसेचुरेटेड करते हैं, कहते हैं, या डबल बॉन्ड के थ्रू जुड़ा हुआ है तब भी इसे हम क्या कहेंगे, अनसेचुरेटेड कहेंगे कि ये फुल नहीं था, इसने डबल बॉन्ड किया है, तो इसी को सैचुरेटेड अनसेचुरेटेड कहते हैं। तो यही अभी हमें क्या करना है, प्रूफ करना है। तो अब आप समझिए एन हेक्सेन, एन हेक्सेन क्या है, हमने एन हेक्सेन का ये एग्जांपल यहाँ पे क्यों लिया कि मतलब this indicate that benzene was a highly unsaturated compound compared with n hexane, क्योंकि हेक्सेन के पास भी क्या होते हैं, सिक्स कार्बन एटम होते हैं, तो और benzene के पास भी सिक्स कार्बन होते हैं। बट जो हमारा हेक्सेन होता है वो सैचुरेटेड होता है और जो हमारा benzene होता है वो अनसेचुरेटेड होता है। इसे अब हम प्रूव करते हैं। तो ये one two three four five six, six carbon atom है और इसके पास एच होते हैं फोर्टीन, तो ये फोर्टीन एच चारों साइड जुड़ी हुई है और ये सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है। तो इतना हमें पता चल गया कि ये अब ये सैचुरेटेड है। अब benzene की बात कर लेते हैं। चलिए benzene का हम स्ट्रक्चर में नहीं सीधा बनाते हैं कि भाई हम सीधा भी तो बना सकते थे डबल बॉन्ड जोड़ के ये वो। तो one two three four five and six, six ये जोड़ दिया। अब इसमें क्या है, सिक्स हाइड्रोजन है, लीजिए one two three four five six. तो अब क्या पता चल गया ये हमारा क्या है, अनसेचुरेटेड है, यहाँ डबल बॉन्ड की बहुत जरूरत है। चले तो अब आप ये कह सकते थे कि यहाँ पे डबल बॉन्ड हम लगा देते, तो अब भी इसे साइक्लिक क्यों बनाया, यहाँ पे डबल बॉन्ड कर दीजिए या ट्रिपल बॉन्ड कर दीजिए। लीजिए ट्रिपल बॉन्ड कर दिया, वन टू थ्री फोर, इसकी चारों कंप्लीट हो गई। बट अब इसकी कितनी हो गई, one two three four five, और फाइव तो हो ही नहीं सकती है कार्बन की, तो इसीलिए ये हमारा स्ट्रेट चेन स्ट्रक्चर बिल्कुल नहीं हो सकता। और इसीलिए जो हम इसका ये वाला स्ट्रक्चर बनाते हैं वो बिल्कुल ही सही है, इससे ये प्रूफ हो गया। अब आप इतना समझ गए होंगे कि ये हमारा वो structure सही है, इसका Analytical एविडेंस हमने पूरा आपको समझा दिया। और इसी तरह से अगर आप लिख के आएँगे आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे और I hope आप ये पूरा एविडेंस समझ गए होंगे। अब हम बात कर लेते हैं अपने सेकंड एविडेंस की, जो है हमारा synthetic evidence. Synthetic evidence में क्या है, हम इसकी कुछ सिंथेसिस की एविडेंस की बात करेंगे। अब यहाँ पे presence of three double bond, अभी हमें इतना पता चल गया कि इसमें तीन डबल बॉन्ड हमारे क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, और thus straight chain structure of benzene is not possible, इसलिए हमारा इसका स्ट्रेट चेन structure पॉसिबल नहीं है। बट अब आप कहेंगे जो हमारे एल्कीन होते हैं, जैसे कि लाइक, हम्म, ऐसे आप समझिए C H two C H two, ये हमारी एथिलीन है, तो ज-, ये भी तो हमारा क्या है, डबल बॉन्ड अनसैचुरेटेड है, तो स्ट्रेट चेन तो इनका भी होता है, तो इनका पॉसिबल क्यों नहीं है? तो इसे समझिए आप, because it did not behave like alkene and alkyne. जब इसकी हम रिएक्शन कराते हैं तो ये एल्कीन और एल्काइन की तरह रिएक्ट नहीं करती है, as it did not decolourise bromine in carbon tetrachloride. जब हमारी जो एल्काइन होती हैं, जब हम उनको क्या करेंगे, कार्बन टेट्राक्लोराइड के साथ रिएक्ट कराएँगे तो वो उसके कलर को उड़ा देंगी, डीकलराइज कर देंगी, बट benzene हमारी ये नहीं करती है। तो इससे हमें ये भी पता चल गया कि ये हमारी एथिलीन की तरह इसका structure नहीं होता। इसका structure कैसा होता है हमारा, इस तरह से होगा। ये बात बिल्कुल यहाँ से क्या हो गई, प्रूफ हो गई, क्योंकि अब आप इसे इस तरह से समझिए, ये हमारा कार्बन टेट्राक्लोराइड सी सी एल फोर को ही हम क्या बोलते हैं, कार्बन टेट्राक्लोराइड। ब्रोमीन की प्रेजेंस में जब benzene इससे रिएक्ट करता है तो कोई भी रिएक्शन हमें देखने को नहीं मिलती है। और जब हम अपनी एल्कीन या फिर एल्काइन इससे रिएक्ट करती हैं ब्रोमीन की प्रेजेंस में, तो ये इसको क्या कर देती हैं, डीकलराइज कर देती हैं, इससे सिंथेसिस करती हैं। और इसी से हमें पता चल जाता है कि भाई ये हमारा एल्कीन और एल्काइन की तरह बिहेव नहीं करता, ये स्ट्रेट चेन नहीं हो सकता है क्योंकि ये कुछ अलग है, ये उसकी तरह बिहेव ही नहीं कर रहा है। तो ये इसका सेकंड एविडेंस synthetic एविडेंस है। I hope आपको ये बहुत ही ईजी वे में समझ आ गया होगा, इसमें कुछ ज्यादा समझने का नहीं है, जो था वो मैंने आपको समझा दिया। अब लास्ट और सबसे मेन है जो हमारे वो है अदर evidences, कि हम कुछ और एविडेंस देते हैं। हमने दो एविडेंस दे दिए, Analytical एविडेंस दे दिया हमने कि ये अनसैचुरेटेड होता है, इसलिए एनहेक्सेन के कंपेयर में, इसीलिए इसका हमारा स्ट्रेट चेन structure पॉसिबल नहीं है, और डबल बॉन्ड इसमें प्रेजेंट है, ये अनसैचुरेटेड से हमें पता चल गया था। अब यहाँ पे हमें ये पता चल गया डबल बॉन्ड भी प्रेजेंट है और स्ट्रेट लाइन में भी नहीं है, तो यहाँ से दो प्रूफ हमें ऊपर से मिल चुके हैं। अब लास्ट की हम बात कर लेते हैं अदर evidences में। तो अदर एविडेंस में सबसे पहले आता है हमारा एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। तो जब हम इसमें हाइड्रोजन ऐड करते हैं तो आप समझिए, when 3 moles of hydrogen is added to the benzene in the presence of nickel catalyst then it forms cyclohexane. तो जब हम अपने benzene में थ्री मोल्स ऑफ हाइड्रोजन के थ्री मोल को ऐड करते हैं निकल कैटालिस्ट की प्रेजेंस में, तो ये साइक्लोहेक्सेन बना लेता है। और साइक्लोहेक्सेन बना लेता है तो इससे हमारा क्या प्रूफ हो जाता है कि ये हमारा अनसेचुरेटेड कंपाउंड है, इसमें हमारे डबल डबल बॉन्ड होते हैं, क्योंकि जो हमारा साइक्लोहेक्सेन होता है उसके बीच में कोई भी डबल बॉन्ड नहीं होता है। अब इसको देखिए, अब इसे आप ऐसे समझिए, अब ये है हमारा benzene का स्ट्रक्चर, आपको इस तरह से समझा देता हूं ये, ओके, ये है benzene का स्ट्रक्चर, इधर अल्टरनेटिव एच एच जुड़ा होता है, ये आप समझ लीजिए। अब इसके ये डबल बॉन्ड है तीन, अब ये तीन डबल बॉन्ड हटाने तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हाइड्रोजन को लाना पड़ेगा। तो जब हम इसमें थ्री एच टू को जोड़ते हैं तो ये डबल बॉन्ड क्या होते हैं, गायब हो जाते हैं। और जब ये गायब हो गए तो ये स्ट्रक्चर किसका कहलाता है, ये स्ट्रक्चर होता है हमारा साइक्लोहेक्सेन का। तो इसने ये प्रूफ कर दिया कि इसमें भाई डबल, देखिए इसमें क्या है, हमारा अल्टरनेटिव डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, इसने ये बिल्कुल ही प्रेजेंट कर दिया, मतलब प्रूफ कर दिया। तो अब आप इससे समझ चुके होंगे कि जब हम तीन मोल को इसमें ऐड किया हमने निकल कैटालिस्ट की प्रेजेंस में, तो इन्होंने क्या बना लिया, साइक्लोहेक्सेन बना लिया। अब जब साइक्लोहेक्सेन बन गया तो ये कंफर्म that benzene है साइक्लिक स्ट्रक्चर, इसने इसके साइक्लिक स्ट्रक्चर को क्या किया, कंफर्म कर दिया। और ये भी कंफर्म कर दिया कि इसमें तीन कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होते हैं अल्टरनेटिव। तो हमने इसमें एक ये पढ़ लिया प्रूफ। अब सबसे लास्ट प्रूफ और काफी इंपॉर्टेंट, ये दो मार्क्स में भी अलग से आ जाता है, Kekule structure for the benzene. तो Kekule structure for the benzene को आप ऐसे समझिए कि एक साइंटिस्ट है हमारे अगस्त केकुले। अगस्त केकुले थे जिन्होंने हमें क्या बताया था, ये सजेस्ट किया था या फिर बताया था 1865 में कि जो हमारी benzene होती है वो हमारी साइक्लिक होती है, प्लेनर होती है और इसमें छह कार्बन एटम होते हैं। इन्हीं ने सबसे पहले बताया था उस टाइम benzene के बारे में, छह कार्बन एटम होते हैं जो अल्टरनेटिव सिक्स सिंगल बॉन्ड और डबल बॉन्ड से जुड़े होते हैं, इन्होंने इतना बताया। और ईच कार्बन एटम से एक हाइड्रोजन एटम जुड़ा होता है, ठीक। तो अब आप इसे सम, ऐसे समझ लीजिए। 1865 में अगस्त केकुले नाम के हमारे क्या है, साइंटिस्ट आए, उन्होंने ये बताया कि हमारा benzene होता है वो साइक्लिक होता है, सबसे पहला चीज। दूसरा चीज प्लेनर होता है, ये दो चीज इन्होंने बताया, cyclic planar structure of six carbon atom. अब सिक्स कार्बन एटम का होता है इन्होंने ये बताया, और साइक्लिक और प्लेनर पहले ही बता चुके हैं, तो साइक्लिक और प्लेनर फॉर्म में इसे हम क्या कर लेते हैं, ऐड कर लेते हैं। इन्होंने जो बताया हम वो करते जा रहे हैं। Cyclic planar structure of six carbon atom, ठीक, with alternative single and double bond. तो अल्टरनेटिव का मीन्स होता है एक को छोड़ के एक, अल्टरनेटिव सिंगल और double bond, single double single double bond, इतना बोल दिया। To each carbon one hydrogen atom is attached, और हर कार्बन एटम से एक हाइड्रोजन एटम अटैच्ड होता है। इन्होंने ये बात कही और इसी से हमें क्या ये कि ये प्रूफ मिल गया कि भाई ये साइक्लिक है, प्लेनर है, अल्टरनेटिव डबल बॉन्ड है। तो ये काफी बढ़िया प्रूफ था, इन्होंने बहुत टाइम तक इसके बारे में स्टडी किया था। फिर जब इन्होंने ये दिया था स्ट्रक्चर तो बहुत साइंटिस्ट थे जिन्होंने बोल दिया कि ये बेकार है, ये ऐसा नहीं है। बट जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता चला गया, अगस्त केकले का यही स्ट्रक्चर हमारा क्या हो गया, बिल्कुल प्रूफ हो गया कि उन्होंने बिल्कुल ही सही बताया था। अब इस स्ट्रक्चर को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ये डबल बॉन्ड है, आप कहीं भी मतलब अल्टरनेटिव लगा दीजिए, भले यहाँ डबल बॉन्ड कर दीजिए, भले यहाँ, फिर यहाँ छोड़ना पड़ेगा यहाँ, इसी तरह से आप डबल बॉन्ड इसमें से कोई सा भी बना सकते हैं। और अगर आप ऐसा नहीं बनाना चाहते तो ऐसा भी बना सकते हैं। जब आप इतना पूरा लिख के आएँगे तो अगर ये आपका आता है तो आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं। I hope आपको सभी एविडेंसेस समझ में आ गए होंगे, इतने ही एविडेंस है। अगर ये आपका क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आता है तो आप अच्छे से कर दीजिए। तो अब आप कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। बाकी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जल्दी मिलेंगे हम organic chemistry के नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक बाय बाय।